हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड, जितने भी iti के छात्र हैं, चाहे आप फेल वाले छात्र हों या फिर आप जितने भी छात्र हैं जो कि रेगुलर वाले छात्र हैं, जिन जिन छात्रों को भी समस्या है, ठीक है, या फिर समस्या नहीं भी है, आप लोग के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आप लोगों जो है अपनी जो समस्या है उसको बता सकते हैं। वो कैसे, मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी खास करके फेल वाले छात्र जितने, उनको सबसे ज़्यादा समस्या है। रेगुलर वाले को भी कुछ हो सकती है, लेकिन जो फेल वाले छात्र, चाहे वो 2018 वाले सेशन वाले हों, चाहे वो 2019 सेशन वाले हों, चाहे वो 2020 वाले हों, दो, चाहे 2014 से लेकर के 2017 तक के छात्र हों, सेमेस्टर वाले हों, बैक पेपर वाले हों या फिर सप्लीमेंट्री वाले छात्र हों, इन सभी के पास इतनी ज़्यादा समस्या है। किन्हीं के पास ज़ीरो की समस्या है, ज़ीरो ज़ीरो आ गया है, किन्हीं के पास जो है माइनस वन है, किन्हीं के पास जो है एबसेंट कर दिया गया है, कोई छात्रों का जो है डेटा में प्रॉब्लम है, ठीक है। ऐसी ऐसी इतनी ज़्यादा समस्याएं हैं कि इसके लिए अब नरेंद्र मोदी जो है, प्रधानमंत्री जो है हमारे इंडिया के, वो आप लोग iti के छात्रों के साथ पहली बार, ऐसा पहली बार होगा जिसमें कि आप लोग अपनी समस्या जो है उसमें बता सकते हैं। उसके साथ साथ नरेंद्र मोदी जो है आप लोग को बता दें कि दीक्षांत समारोह करने वाले हैं पहली बार सिर्फ और सिर्फ iti के छात्रों के साथ। जी हाँ, तो इसके पहले आपकी सारी समस्याएं जो है वो ख़त्म हो जाएंगी, तभी ये दीक्षांत समारोह होगा, क्योंकि डीजीटी ऐसा चाहती है। तो ऐसा क्या होगा, कैसे क्या करेगी डीजीटी, वो आप लोगों को मैं पूरी डिटेल में बताऊंगी और आप लोग इसमें कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं ताकि आपकी समस्या जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए और आप इसमें पार्टिसिपेट भी कर सकें दीक्षांत समारोह में, जिसमें डायरेक्ट आप लोग नरेंद्र मोदी से जो है बातचीत कर सकते हैं और वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा जो है घोषणा भी करने वाले हैं iti के लिए, ठीक है। ये स्पेशल iti के छात्रों के लिए, इसलिए इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मैं आप लोग को बोल रही हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, पूरी डिटेल में आप लोग को बता देते हैं। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी पल पल की खबर आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल के माध्यम से, चाहे आप कोई भी सेशन के छात्र हों, ठीक है। तो आप लोग नीचे कमेंट में भी बताइएगा आप लोग की क्या क्या समस्या है, वो भी बता दीजिएगा। अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम बताइएगा, स्टेट का नाम बताइएगा, आप अपना खुद का नाम भी बता दीजिएगा, कौन से सेंटर से हैं वो भी बताइएगा। तो देखिए अब बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं, ठीक है, वो देखिए इसके पहले आप कभी भी नहीं सुने होंगे कि कोई प्रधानमंत्री हमारे इंडिया के जो हैं वो iti के ऊपर जो है कोई समारोह करने वाले हैं, कभी भी नहीं सुने होंगे, ठीक है। उन लोगों को उतना मतलब नहीं होता था iti को लेकर के, लेकिन अब जो है मैं कई बार हर एक वीडियो में बोलती हूँ कि iti के छात्रों को काफ़ी आगे लेके जाया जाएगा। आप लोग को एक चीज़ तो पता चल ही गया होगा कि अब आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, इन सभी में भी ITI के छात्रों को बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी दी जा रही है। इसमें आप लोग को छूट भी दी जा रही है, आप लोग को भी पता है। जो नॉर्मल छात्र हैं, नॉन टेक्निकल वाले हैं, जो कि ITI नहीं किए हैं, वो छात्र और आप में काफ़ी जो है डिफरेंस हो जाएगा। यदि आप एग्ज़ाम देते हैं तो पहले आपको लिया जाएगा, उसके बाद उनको लिया जाएगा, सेलेक्ट सिलेक्शन उनका होगा। आप आपके लिए अलग से सीट रखी जाएगी टेक्निकल छात्रों के लिए, ठीक है ना। तो इतना आगे किया जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ जो है हमारे प्रधानमंत्री जो है नरेंद्र मोदी IT के ऊपर कौशल विकास इसको कह सकते हैं, तो इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है ध्यान दे रहे हैं और इससे जो है IT के छात्रों को काफ़ी फ़ायदा होगा। अब ये आपको बता दें कि ये जो दिस आप लोग को जो ये योजनाएँ समारोह जो की जा रही हैं, दीक्षांत दीक्षांत समारोह इसको आप कह सकते हैं, ठीक है। दीक्षांत समारोह सिर्फ ITI के लिए है और पूरे ऑल इंडिया में पहली बार ये किया जा रहा है। और इसमें देखिए क्या होगा कि जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं वो खुद जो है सभी आई ITI के लिए ये समारोह होगा और ITI के छात्र भी इसमें शामिल होंगे, ठीक है। और जितने भी सेंटर्स के जो है प्रिंसिपल वगैरह हैं वो सभी भी शामिल होंगे। उसके साथ साथ जितने भी बड़े बड़े पदाधिकारी हैं ITI को लेकर के, चाहे डिजिटी हो गए या फिर इससे रिलेटेड जितने भी लोग हैं वो सभी इस समारोह में होंगे होंगे। उसके साथ साथ छात्र भी होंगे, ठीक है। तो इसमें जो है देखिए, अगर आप लोगों की समस्या समाप्त नहीं होगी, जैसे कि मान लीजिए दीक्षांत समारोह कब होगा, आप लोग को बता दें कि सितंबर में होगा, सत्रह सितंबर को होगा, ठीक है। तो अभी टाइम है, अभी एक अभी जो है अगस्त है, उसके बाद जो है सितंबर में ये होगा, एक से डेढ़ महीने का अभी टाइम है, ठीक है। तो एक से डेढ़ महीने का टाइम है, तो इसमें क्या आप लोग क्या कर सकते हैं कि इसके पहले आपकी जितनी समस्या है, जो छात्र फेल वाले हैं, माइनस वन वाले, ज़ीरो वाले हैं, या फिर एबसेंट वाले हैं, या फिर बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका कि जो है डेटा में प्रॉब्लम है, ये सारी समस्याएँ हैं, इसको जब तक सुधारा नहीं जाएगा तब तक छात्र उसमें शामिल नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और अगर उसमें शामिल होंगे तो फिर वो अपनी समस्या बताएंगे। बहुत सारे छात्र अपनी समस्या को बताएंगे कि सर मेरा ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, मेरा जो है माइनस वन बता रहा है रिजल्ट में, जीरो बता रहा है, ये टेक्निकल इशू हो रहा है, इसको इसका समाधान नहीं हो रहा है। तो डिजिटी ऐसा चाहती है कि जो है इस समारोह में ऐसी समस्याएं ना उठें, ठीक है, क्योंकि डिजिटी के ऊपर सवाल उठेगी ना कि ऐसी अगर समस्या छात्रों की तो आप लोग क्यों नहीं सुधार कर रहे हैं, आप लोग अपडेट क्यों नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके पहले पहले डिजिटी चाहती है कि जो भी समस्या है छात्रों का उसको हम लोग समाप्त कर दें, यानी कि इसको अपडेट कर दें। इसलिए डिजिटी जो है बहुत ही इसी समारोह के चलते फिर से एक लास्ट चांस आपको मिला है और पाँच तारीख के पहले पहले आप लोगों का सारा जो समस्या है उसको कंप्लीट किया जाएगा पाँच सितंबर, क्योंकि सत्रह सितंबर को तो समारोह होगा, इसके पहले पाँच सितंबर को जो है जितने भी छात्र हैं इन सभी छात्रों की समस्या को समाधान जो है वो किया जाएगा, जितने भी फेल वाले छात्र हैं उनके लिए।
तो I hope ये आपको बता दें कि एट्टी परसेंट चांस है कि जितने भी छात्र की समस्या है उनकी समस्या इस बार समाधान होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये समारोह के चलते, ठीक है। आप लोग बहुत ही लकी हैं, नहीं तो ये अपॉर्चुनिटी आप लोग को मिलता ही नहीं। आप लोग जितने छात्र हैं आप लोग अपने आप को लकी मान सकते हैं, क्योंकि एट्टी से नाइन्टी परसेंट छात्र का समस्या का समाधान डिजिटी करेगी करेगी ही करेगी, ठीक है। नहीं करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि डिजिटी चाहती है कि इस समारोह में ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जो है सम्मिलित हों और जो छात्र सम्मिलित हों उनके पास कोई समस्या ना रहे, बिल्कुल वो हैप्पी रहें और वो जो है उस समारोह में बिल्कुल अच्छी तरीके से शामिल हो और वो अपनी समस्या ना बताएं, बस जो है कुछ आगे फ्यूचर के बारे में ही वो सवाल पूछे कि आगे फ्यूचर में हम क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। और बता दें कि सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें समस्या के लिए नहीं, वो कुछ अनाउंसमेंट भी करेंगे, घोषणा करेंगे, ठीक है। आईटीआई के छात्रों के लिए कुछ बहुत बड़ी घोषणा करने वाले हैं इस समारोह में। इतनी बड़ी समारोह है तो ऐसा तो नहीं है ना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है आपके रिजल्ट के लिए आ रहे हैं, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। उन, उनके लिए पास बहुत बड़ी बड़ी जो है योजनाएं हैं आईटीआई के लिए, तो इसलिए कुछ घोषणा भी करेंगे, उस रीज़न से वो आ रहे हैं। लेकिन उस घोषणा करने के लिए समारोह रखा जा रहा है तो उसमें छात्र अपनी समस्या भी बता देंगे कि सर हमारी ये समस्या है, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ सकती है ना। तो ये मत सोचिएगा कि स्पेशल रिजल्ट के लिए प्रधानमंत्री आ रहे हैं, ये बिल्कुल सोचना गलत है। वो अलग रीज़न से आ रहे हैं, लेकिन आप लोग अपनी समस्या उसमें बता सकते हैं तो वो ज़रूर सुनेंगे। तो उसमें घोषणा भी आप लोग सुन लीजिएगा कि आप लोग के लिए कौन सी बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है प्रधानमंत्री ला रहे हैं और क्या-क्या घोषणा करने वाले हैं, वो भी आप लोग के लिए है। जब तक आपकी ये पूरी रिजल्ट अपडेट नहीं होगी तब तक घोषणा जो होगी उसमें आप लोग पार्टिसिपेट भी तो नहीं कर सकते ना, क्योंकि कुछ भी अगर ऐसा वैकेंसी आने वाला है या कुछ अपॉर्चुनिटी आप लोग को मिलने वाली है तो उसमें भी आईटीआई पास छात्रों को ही मिलेगा ना, जो फेल है उनको कैसे मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो डिजिटी पूरा कोशिश कर रही है कि सभी छात्र पास हो जाएं और जो जो छात्र पास हैं वो उसमें सम्मिलित हों और बहुत ही अच्छी तरीके से हैप्पीली उसमें सम्मिलित हों, कोई समस्या उनके पास ना रहे, ठीक है। तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग जो है सत्रह तारीख का वेट करिए और पल पल की खबर इसकी मैं देती रहूँगी आप लोगों को कि कब क्या होने वाला है, कैसे आने वाले हैं, कहाँ आने वाले हैं, जो जो भी पल पल की खबर आती रहेगी मैं देती रहूँगी। तो आप लोग चाहे आईटीआई के फेल वाले छात्र हों, पास वाले छात्र हों, रेगुलर वाले छात्र हों, एग्जाम देने वाले हों, दे चुके हों, सभी छात्र जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी पल पल खबर आपको मिलती रहेंगी। कोई समस्या है तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं और कोई इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है तो वो भी नीचे में पूछ सकते हैं। चलिए आज इतना ही, thank you.